प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Rajasthan Samvad आपको सरकारी योजनाओं की जानकारी देता है, जिससे कि आप सभी सरकारी योजनाओं का पूरा पूरा लाभ उठा सकें। आज हम आपको Rajasthan की एक और सरकारी योजना rajasthan berojgari bhatta की जानकारी देंगे। Rajasthan सरकार ने प्रदेश के युवा बेरोजगारों को देखते हुए इस योजना को आरंभ किया है। rajasthan berojgari bhatta योजना का मुख्य उद्देश्य है कि जो भी युवा बेरोजगार हैं उसे हर महीने पैसे दिए जाएंगे ताकि वो अपना गुजर बसर कर सके, आत्मनिर्भर बन सके। इसके लिए सरकार ने जब तक बेरोजगार को नौकरी नहीं मिल जाती है तब तक उन्हें बेरोजगारी भत्ता देने का फैसला किया है। अब बेरोजगारी भत्ता बढ़ाकर पैंतीस सौ रुपये प्रति माह तक किया जाएगा, जबकि वर्तमान में पुरुषों को साढ़े छह सौ रुपये और महिला और निशक्त जनों को साढ़े सात सौ रुपये प्रति माह भत्ता दिया जा रहा है। Rajasthan सरकार का मानना है कि अभी भी Rajasthan में बहुत से ऐसे पढ़े लिखे बेरोजगार युवा हैं जो कि नौकरी की तलाश कर रहे हैं और उनको अभी तक नौकरी नहीं मिली है, इसीलिए वो अपने परिवार पर निर्भर रहते हैं। ऐसा ना हो इसलिए सरकार ने बेरोजगारी भत्ता देने का फैसला किया है। आप सभी इच्छुक नौजवान सोच रहे होंगे कि हम इस योजना का लाभ कैसे ले सकते हैं, तो चलिए हम आपको बताते हैं। बेरोजगारी भत्ता योजना के तहत जो भी युवा बेरोजगार हैं वो युवा इस योजना के लिए आवेदन कर सकता है। इस योजना के तहत आवेदक का नाम केंद्र सरकार या फिर राज्य सरकार की किसी भी अन्य मिलती-जुलती योजना में नाम नहीं होना चाहिए। आवेदक Rajasthan का मूल निवासी होना चाहिए। यदि युवा Rajasthan का नहीं है तो वो इस योजना में आवेदन नहीं कर सकता है। ये काफी ध्यान में रखने लायक बात है। इस योजना के तहत आवेदक के परिवार की सालाना इनकम तीन लाख से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इस योजना के तहत आवेदक की उम्र 21 साल से कम या फिर 35 साल से ज्यादा होनी चाहिए। बेरोजगारी भत्ता योजना के तहत ट्वेल्थ पास होना जरूरी है। उसके पास कोई पोस्ट ग्रेजुएट या graduation की डिग्री भी होनी चाहिए। तो दोस्तों, अगर आप पात्रता को पूरा करते हैं तो आप rajasthan berojgari bhatta के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस स्कीम के तहत प्रदेश के बेरोजगार युवकों और युवतियों को पैंतीस सौ रुपए की आर्थिक मदद प्रदान की जाएगी। दोस्तों, rajasthan berojgari bhatta प्राप्त करने के लिए आपको यहाँ पर दिए गए वेबसाइट पर क्लिक करना होगा। फिर आप apply for unemployment allowance link पर क्लिक करेंगे। ऐसा करने के बाद एसएसओ Rajasthan वेबसाइट का लॉगिन पेज खुलेगा। अपनी एसएसओ आईडी और पासवर्ड डालकर आप लॉगिन कर लीजिए। अगर अभी तक आईडी नहीं बनाई है तो एसएसओ आईडी बनवा लीजिए। लॉगिन कर लेने के बाद एम्प्लॉयमेंट एप्लीकेशन खोलिए। अब मांगी गई सारी जानकारी सही से भर दीजिए और बेरोजगारी भत्ता फॉर्म जमा करा दीजिए।
यहाँ एक बात ध्यान रखने योग्य है कि आप rajasthan berojgari bhatta तभी प्राप्त कर सकते हैं जब आपके पास आय प्रमाण पत्र होगा। आप आय प्रमाण पत्र ऑनलाइन ही प्राप्त कर सकते हैं। बेरोजगारी भत्ता योजना की स्थिति जानने के लिए आपको इसकी वेबसाइट पर जाना होगा और वेबसाइट का नाम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे इस योजना का फायदा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिल सके। क्या आपका बिजनेस आपके मन मुताबिक मुनाफा नहीं दे रहा? क्या आपका बिजनेस लोगों तक नहीं पहुंच पा रहा? तो आपको चाहिए अपने बिजनेस के लिए एक शानदार video advertisement. Mishi media solutions देगा आपको आपके बिजनेस के लिए शानदार वीडियो एडवर्टाइजमेंट, वो भी बेहद किफायती दामों पर। ज्यादा जानकारी के लिए कॉल करें nine double zero one two double nine six seven two और विजिट करें Mishi media solutions dot com.